नाज़रीन आदाब, खैर मकदम है आप सभी का NCERT के इस लाइव इंटरेक्शन में। मैं हूं आपकी मेज़बान सिमरन सिंह। आप सब हमें देख सकते हैं PMeVIDYA के चैनल नंबर 10 पर। यहाँ हमसे राब्ता करने का एक और ज़रिया है हमारा यूट्यूब चैनल। आप सब जानते हैं हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT official. तो आज का ये सत्र जो है इसमें सब्जेक्ट हमारा रहेगा उर्दू, और जिस मौजू पर आज हम बातचीत करेंगे वो है Sir Syed Ka Bachpan और 10वीं जमात के लिए है। हमारे साथ इस मौजू पर और चर्चा करने के लिए हम एक मेहमान भी जुड़े हैं, चलिए उनसे आपको रूबरू कराते हैं। हमारे साथ हैं प्रोफेसर मोहम्मद मौज़मुद्दीन। नमस्कार सर, आदाब।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपको भी आदाब, बच्चों आपको भी आदाब।
इस्तकबाल है सर आपका इस सेशन में।
जी।
Sir department of education and languages NCERT से हैं, और नाजरीन आपके कोई भी सवाल हो तो NCERT official का कमेंट बॉक्स तो है ही आपके लिए। इसके अलावा एक कॉन्टैक्ट नंबर है आपकी स्क्रीन पर, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं इस कॉन्टैक्ट नंबर पर जो है 8800440559। और अगर आपके कोई भी सवालों के जवाब रह जाएं तो ये Mail ID है 10वीं जमात के लिए dth.class10@ciet.nic.in। तो जैसा कि आपको बताया हमने कि आज का हमारा उन्वान है Sir Syed Ka Bachpan, तो सर आपसे हम गुजारिश करेंगे कि इस उस उन्वान का और तारुफ कराइए हमारे तलबा से।
बच्चों आदाब। जैसा कि आपको बताया गया कि आज हम सबक का उन्वान है Sir Syed Ka Bachpan। ये हमारी नवाए उर्दू दसवीं जमात की किताब में शामिल है और Sir Syed का नाम आपने पहले भी सुना होगा, उनके बारे में जानकारी हासिल की होगी। ये Sir Syed Ka Bachpan एक सवान उम्री के उन, एक उनकी सवान उम्री का एक हिस्सा है, एक इंतखाब है। उनकी सवान उम्री लिखने वाले मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं और उन्होंने हयात जावेद के नाम से बहुत ज़ख़ीम जिल्द बनी, तकरीबन 500-600 सफ़ात में उनकी हयात को कलमबंद किया है सवाने को। उसके कुछ पेजेस को, कुछ सफ़ात को लिया गया है। यहाँ Sir Syed Ka Bachpan किस तरह का था, किस तरह वो खेलते थे, कैसी वर्जिश करते थे, घर के लोगों से क्या राब्ता था, खाने पीने के क्या आदाब थे उस ज़माने में, इन सारी चीज़ों पे रोशनी पड़ती है। तो इसको जैसा कि बताया गया कि Sir Syed के, के सवान निगार हाली हैं। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने और भी किताबें लिखी हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि अब उनके बारे में हम तफसील से यहाँ नहीं आ सकते, लेकिन उन्होंने तीन सवान उमरियाँ लिखी हैं। एक तो हयात सादी के नाम से, जिसमें शेख सादी अलैहि रहमा की किताब के बारे में उन्होंने बताया है, उनके बारे में ज़िंदगी के बारे में बताया है, और वो पर्शियन के राइटर थे, उनके बारे में जो उन्होंने सवान उम्री लिखी उसका नाम हयात सादी रखा। दूसरी सवान उम्री उनकी यादगार गालिब है। गालिब उनके उस्ताद भी कह लीजिए, ये उनके शागिर्द थे हम मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, और उनको बहुत करीब से देखा था, बल्कि उनके साथ रहे भी थे। उनके वफ़ात के बाद उन्होंने उनके हालात ज़िंदगी को कलमबंद किया तो उसका नाम रखा यादगार ग़ालिब। हाली की आखिरी सवान उम्री हयात जावेद के नाम से है। हयात जावेद में Sir Syed के, के हालात ज़िंदगी को बड़ी तफसील से पेश किया है। Sir Syed चूँकि एक रिफॉर्मर थे, सोशल रिफॉर्मर थे, एजुकेशनिस्ट थे और एजुकेशन में भी रिफॉर्म चाहते थे, तो उस ज़माने के जो हालात तो उसको सामने रखते हुए मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने उनके सारे ज़िंदगी को कलमबंद किया है। तो आज जिस सबक को हम पढ़ने जा रहे हैं Sir Syed की ज़िंदगी के इब्तदाई ये आठ नौ नौ दस सालों के वाक़यात का यहाँ ज़िक्र किया गया है और उसका उन्वान है Sir Syed Ka Bachpan. जी आप कुछ
जी चलिए आगाज़ करते हैं।
जी
प्रेजेंटेशन के माध्यम से हम इसे और समझते हैं बेहतर तरीके से।
जी जी। तो सबसे पहले तो यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि सवान उम्री क्या है। सवान उम्री ज़ाहिर सी बात है कि ये सवान सानिहा के प्लूरल है। सानिहा कहते हैं कोई भी हादसा हो गया, वाक़या हो गया या कोई भी ऐसा नाखुशगवार वाक़या जो होलनाक वाक़या होता है उसको हम सानिहा कहते हैं। लेकिन सवाने के जब इसके सानिहा की जमा है और ये सवान उम्री एक बयानिया सिन्फ़ है, इसको जो है बयान के नरेशन के अंदाज़ में बयान लिखी जाती है ये, और इसको सवान उम्री इसलिए कहा जाता है कि इसमें पूरी ज़िंदगी उम्र के के हालात ज़िंदगी लिखे जाते हैं। उसी सवान उम्री को उसमें जब ये लगा दिया तो उम्र के साथ तो उम्री हो गया, और सवान उम्री का मतलब कि हाल पूरी ज़िंदगी के हालात को ज़रूरी वाक़यात वो लोग <clears throat> लिया गया उसमें। तो ज़ाहिर सी बात है कि ये वाक़यात को सारी ज़िंदगी के वाक़यात को शुरू से आखिर तक नहीं पूरा बयान किया जा सकता, बल्कि वाक़यात का इंतख़ाब कोशिश की जाती है कि बहुत फ़नकाराना इंतख़ाब हो, सारे वाक़यात की ज़रूरत नहीं होती। जो है कोई भी शख्सियत होती है तो ज़ाहिर सी बात है कि वो कैसे किस तरह वो शख्सियत बड़ी हुई है, उसके क्या क्या कारनामे रहे हैं, किन किन हालात से गुज़रे हैं, किस माहौल से गुज़रे हैं, किन लोगों से उनका वास्ता रहा है, उन्होंने ख़ुद क्या कारनामे अंजाम दिए हैं, तो उन सब चीज़ों का ज़िक्र जो है तफसील से किया गया जाता है। <clears throat> यहाँ ज़ाहिर बात है कोई भी शख्सियत होती है तो अपने अहद पूरा उसका जो है Sir Syed के हम लेते हैं तो तारीख़ पैदाइश इनकी सत्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्रह है और इनका इंतकाल हो जाता है वो सत्ताईस मार्च अठारह सौ अट्ठानवे में। तो इस तरह से Sir Syed की ज़िंदगी को हम देखते हैं तो पूरे एक सौ साल पर मुहित है कम व बेश जो है सौ साल। तो इस सौ साल के हालात जो थे ख़ासतौर से उन्नीसवीं सदी जो थी, उन्नीसवीं सदी तारीख़ी एतबार से देखा जाए तो बहुत ही कश्मकश की ज़िंदगी थी, बहुत ही उथल पुथल उसमें था, बहुत इंतशार था, सियासी एतबार से भी, मुआशी एतबार से भी और इल्मी अदबी एतबार से भी देखा जाए तो उस ज़माने में बहुत काम हुआ है। तो Sir Syed की शख्सियत जो है ज़ाहिर सी बात है कि उन्होंने जिस तरह से अपने माहौल को देखा, जो वास्ता पड़ा उनसे, और जिस तरह से उनके सामने पेचीदगियाँ आती गई, माहौल आते गए, एक से एक मुश्किलात आती गई, किस तरह से उन्होंने उन मुश्किलात पर काबू पाने की कोशिश की है, वो उसका बयान किया गया है। अच्छा, हालात ज़िंदगी में ज़ाहिर सी बात है कि तारीख़ भी हो इसलिए होती है कि जिस दौर में कोई भी सवाने निगार या सवाने साहिब सवाने या शख्सियत या हीरो किसी भी तारीख़ में ज़माने में होता है तो उस ज़माने की जो तारीख़ होती है उस तारीख़ को भी कहीं ना कहीं उसका का ज़िक्र होता है। ये तो हुआ कि अच्छा, दूसरी यह कि हम सारे वाक़यात को ज़रूरी नहीं कि मुसन्निफ़ की ज़िंदगी के हर वाक़यात को लिखा जाए, बल्कि उसमें बहुत फ़नकाराना इंतख़ाब होना चाहिए। यानी सवाने निगार को इस बात का इल्म होना चाहिए कौन सा वाक़या ज़रूरी है और कौन सा ज़रूरी नहीं है। आ, पहले तो जो सवाने उमरी में बहुत सारी बातें लिखी जाती थी और हीरो से तुम मुतल्लिक या अपनी साहिब सवाने से मुतल्लिक जो है एक बहुत हमदर्दाना रवैया होता था, कोई ऐसी बात नहीं लिखी जाती जिससे उसकी कोई बदनामी है या उस पर कोई आँच आए। लेकिन अभी माहौल बदला हुआ है कि अब जदीद इल्म नफ्सियात यानी कहीं ना कहीं उसमें जो है साहिब सवाने की नफ्सियात किस तरह काम करती है, उसके अंदर बातिनी कश्मकश जो है जो उस हो रहा है वाक़या उसको किस हद तक मुतासिर करता है और मुतासिर होने के बाद उसके अंदर क्या कैफियत होती है, दाखिलियत किस तरह काम करती है, उसकी ज़हनी पेचीदगियाँ क्या होती हैं, नफ्सियाती अवामिल किस तरह काम करते हैं, सारी चीज़ों का ख़्याल रखा जाता है। और दूसरे अब मौजूदा जो सवान उमरी लिखी गई है तो उसमें मौरूसी और नस्ली असरात भी देखे जाते हैं। कोई भी शख्स जैसे सर सैयद की सवान उमरी लिखी गई तो ज़ाहिर बात उसमें ख़ानदान का बहुत बड़ा हाथ होता है, किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रहा रहा है, इनके वालिदैन क्या थे, कहाँ के रहने वाले थे, किस तरह के से इनकी परवरिश हुई, इन सब चीज़ें यानी मौरूसी और नस्ली असरात किस हद तक उनमें आया, उस किस तरह उन्होंने उसको इस्तेमाल किया। इसी तरह साहिब सवाने यानी जिसके सवाने लिखी जा रही है उसकी अपनी शख्सियत क्या क्या थी, वो किस तरह सोचता था। इसी तरह ख़ारजी अवामिल यानी जो एक्सटर्नल जो है मामलात काम कर रहे हैं, इशूज़ हैं, वो किस तरह उसको मुतासिर करते हैं, ये सारी चीज़ें सवाने निगारी में शामिल की जाती हैं। इसी तरह समाजी और माशी सूरत हाल को, अदबी सूरत हाल को भी ख़याल में रखा जाता है जो है। इसमें ख़ानदान होता है, ख़ानदान में आबा व अजदाद, पैदाइश, तालीम व तरबियत, कारनामे, इल्मी व अदबी कारनामे, सरगर्मियाँ होती हैं वगैरह वगैरह। और एक तो ये होता है कि अभी मौजूदा जो ट्रेंड चल रहा है, पहले तो ये था कि हम सिर्फ हीरो की तारीफ़ ही तारीफ़ करते थे, लेकिन अब मौजूदा सूरत हाल ये है कि ये सारी बात है कि इंसान जो है सिर्फ एक बशर है और बशरियत का तकाज़ा ये है कि उससे गलतियाँ भी हो सकती हैं। वो हर काम अच्छा ही नहीं करता, कहीं ना कहीं उसके जाने में जानने जाने में या अनजाने में उससे कुछ ऐसे काम भी हो जाते हैं जो नहीं होने चाहिए। तो कहने का मतलब हमारी शख्सियत उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक हमारी शख्सियत के या हीरो की शख्सियत के दोनों पहलुओं को ना देखा जाए। उसमें अच्छाइयाँ कितनी हैं, बुराइयाँ कहाँ कहाँ थी, लेकिन इसका मतलब ये तो उसके दोनों पहलू दिखाने हैं, उन्हें तारीख भी और सफ़ेद भी, सियाह भी और सफ़ेद भी, दोनों पहलुओं को और उसकी ना तो बहुत ज़्यादा मदह की जाए यानी तारीफ़ की जाए, ना तो बहुत ज़्यादा बुराई की जाए।
हम्म।
बुराई करने का मतलब यह नहीं नहीं है कि हम उसको <clears throat> बाल की खाल निकालें उसके अगर कोई कमी पा जाए, बल्कि ये देखना है कि मुसन्निफ़ ने या साहिब सवाने ने जिस दौर में उसको पूरी उसकी ज़िंदगी जो रही है, किस तरह से उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी और कहाँ कहाँ उसको हालात को समझने में कुछ गलतियाँ हुई हैं, कुछ ए, क्या कहते हैं कि लापरवाही हुई है या कुछ और भी कह लीजिए कि उससे चूक हुई है, तो किस तरह से वो उन पर अबूर पा सका और किस तरह अपनी शख्सियत को उनसे बचा के ले आया हूँ। तो इस तरह से उसमें दोनों ज़ाहिर बात है कि हमारा हीरो जो होता है तो उससे हमारी हमदर्दी बहुत होती है, दिलचस्पी बहुत होती है। हम चाहते हैं कि अपने हीरो के बारे में बहुत अच्छा लेकिन अच्छी से अच्छी मालूमात दें, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके अंदर बुराइयाँ नहीं। तो उन दोनों पहलुओं को सामने रखना चाहिए और दोनों पहलुओं में उसकी अच्छाइयाँ किस तरह जो है उसकी बुराइयों पर काबू पा सका अपनी बुराइयों पर अच्छाइयों के ज़रिए वो दिखाने की ज़रूरत होती है। एक लिटन स्ट्रेसी नाम के बायोग्राफ़र गुज़रे हैं, उन्होंने बहुत सारी खूबियाँ गिनाई हैं कि बायोग्राफ़ी की क्या खूबियाँ होनी चाहिए। तो उसने दो जहाँ और बहुत सारी वो खूबियाँ बताई, उसने दो खूबी और बताई कि एक बहुत भारी भरकम ना हो, यानी बहुत तवील ना हो, ज़ख़ीम ना हो कि जो पढ़ने वाला उकता जाए वो किताब देख कर ही घबरा जाए कि इतनी तवील या इतनी ज़ख़ीम किताब कैसे पढ़ी जाएगी।
हम्म।
दूसरा यह है कि उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल के हर एक चीज़ का ना हो जाए कि वो कब सोते थे, कब जागते थे, कब उठते थे, क्या खाते थे, क्या पीते। ज़ाहिर सी बात है कि हर ज़िंदगी का एक लाज़मी हिस्सा है, हर सब ये करता है। तो ये सामान्य उम्र में ये चीज़ें नहीं आ सकती। लेकिन अगर यह है कि वक्त की पाबंदी कहीं दिखलानी है जो सभी की शख्सियत में होना चाहिए, तो वो जल्दी सोते थे, जल्दी उठ जाते थे, वक्त पे काम करते थे, दूसरों को तकलीफ़ नहीं करते थे, अपना काम खुद करते थे, वगैरह वगैरह इस तरह के। और दूसरी चीज़ जो भी का वाक़या लिखा जाए वो वाक़या तो उसकी सेहत हो, उसकी में सदाकत हो, हमदर्द, ताकि उसको ऑथेंटिक कहा जा सके। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो मतलब गलत हो और जिसको मतलब साहिब सवाने से उसका कोई ताल्लुक़ ही ना रहा हो, यानी जिस जो हमारा हीरो है उसकी ज़िंदगी में कोई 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 बात वैसा वाक़या हुआ ही नहीं। तो बहुत छान फटक की ज़रूरत होती है और बहुत ज़िम्मेदारी की चीज़ होती है कि अच्छा सवान उम्री के तीन पहलू और होते हैं। एक तो इफ़ादी, जैसे सर सैयद अहमद के इफ़ादी मतलब कि दूसरों को उससे क्या फ़ायदा पहुंच रहा है। सर सैयद के सवान उम्री या किसी की भी सवान उम्री लिखी गई जा गई है या लिखी जा रही है, तो उस सवान उम्री से किसी यानी बायोग्राफी से किसी दूसरे को क्या फ़ायदा हो रहा है। दूसरा उसका मोरल एस्पेक्ट है, यानी उसका क्या क्या उसमें मोरल वैल्यूज़ हैं, हम कितना सीख सकते हैं। और तीसरा उसका इस्लाही पहलू, रिफार्मर किस तरह से रिफार्म हुआ जो है।
हम्म।
तो सर सैयद की शख्सियत में ये तीनों पहलू थे और उनकी बायोग्राफी में ये तीनों पहलू आ गए हैं, जिसको सवान उम्री कहा जाता है। सवान उम्री बायोग्राफी यानी किसी के शख्स के हालात ज़िंदगी को जब कोई दूसरा लिखता है तो उसको बायोग्राफी कहते हैं, जिसको हम सवान उम्री कहते हैं। लेकिन जब एक है इसी के साथ साथ एक लफ्ज़ और आता है कि ऑटोबायोग्राफी, आपने नाम सुना होगा।
हम्म।
तो ऑटोबायोग्राफी यानी जब मुसन्निफ़ अपने बारे में ख़ुद लिखता है तो वो ऑटोबायोग्राफी, जिसको हम उर्दू में कहते हैं ख़ुद नविश्त।
ख़ुद माने यानी सेल्फ़ और नविश्तन ये फ़ारसी का लफ्ज़ है जिसका मतलब नविश्तन से लिखना, उसी नविश्तन से लिखावट बन गया है न ख़ुद नविश्त। तो अपने बारे में जो कुछ लिखे जाए वो ऑटोबायोग्राफी होगी या सवानी उम्र होगी। इन दोनों चीज़ों के अलावा एक चीज़ और भी है <clears throat> जिसको हम कहते हैं कि आप बीती। आप बीती यानी जो कुछ किसी पे बीतती है, जिसे हम कहें कि हमारी ये आप बीती है, आपकी आप बीती कुछ और होगी, किसी शख्स की कुछ और आप बीती होगी। यानी अपने ऊपर जो कुछ बीता है उसको किस तरह से हम दिलचस्प अंदाज में, जज्बाती अंदाज में, तासुरात के साथ दूसरों के सामने पढ़ने के लिए पेश कर सकते हैं। तो ये तीन चीज़ें होंगी, एक बायोग्राफ़ी, एक ऑटोबायोग्राफी जिसको हम खुद नविश्त कहते हैं, और एक आप बीती।
आप बीती
ये तीन चीज़ें हो गई। इन तीनों चीज़ों में ज़ाहिर सी बात है कि ज़बान का ही सहारा लिया जाता है और ज़बान के सहारे के के वजह से जो है ज़ाहिर सी बात है कि किसके लिए लिख रहे हैं और जो हमारी जो हमारा हीरो है उसके बारे में हम क्या चीज़ बताना चाहते हैं। और ज़बान का बहुत, तो ज़बान को ऐसी हो कि जिसको हर आदमी के समझने के लिए आसान हो जाए, बहुत मुश्किल अल्फाज ना हो, बहुत उसका लिटरेरी अंदाज़ में अख्तियार कर लिया जाए कि उसको दूसरे लोग समझ न सकें। तो एक जो है जनरल रीडिंग के तौर पे सवान निगारी की जाती है कि इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उससे इस्तिफ़ादा करें। सवान निगार हाली का तारुफ़ यहाँ ज़्यादा पेश करने की ज़रूरत नहीं है, किताब में दिया हुआ है और जो भी इस सबक को पढ़ाएंगे, टीचर पढ़ेंगे या बच्चे ख़ुद पढ़ेंगे तालिब इल्म, तो पहले सवान निगार हाली का तारुफ़ देखेंगे, सवान उमरी के बारे में जानने की कोशिश करें, किताब में भी ये भी दिया हुआ है। और उसके बाद जो है हम देखते हैं कि नवाए उर्दू की देखिए किताब है, उसका ये कवर पेज है और उसके बारे में सवान उमरी के बारे में आपको बता दिया गया है, ये उसके बारे में लिखा हुआ है। अल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ़ आ गया है, उनकी तस्वीर भी है। और ये अब Sir Syed Ka Bachpan जो शुरू हो रहा है, जो असल सबक है, तो ज़ाहिर सी बात है कि इसमें बहुत सारी चीज़ों को नहीं हम कवर कर सकते इस वक्त, क्योंकि वक्त की भी किल्लत है हमारे सामने। तो Sir Syed के बचपन में मौलाना हाली ने जो चंद चीज़ों को लिया है, सारी चीज़ों को नहीं लिया है, और उनके बचपन के इब्तदाई चंद सालों को यानी नौ दस सालों के वाक़यात को लिया है जो है। तो उसमें एक तो सबसे पहले उन्होंने ये दिखलाया कि <clears throat> मौरूसी और नस्ली असरात किस तरह काम कर रहे थे, उनकी शख्सियत पर कैसे Sir Syed की ज़िंदगी वो कैसे दाखिल हुए। इसी तरह जब वो पैदा हुए तो वो कहते हैं कि वो बहुत कवी और तंदुरुस्त थे। आम बच्चों से जो है उनका ख़ानदान पैदा हुए थे तो वो उतने शायद मजबूत नहीं होते थे, लेकिन जब ये पैदा हुए तो बहुत कवी थे, तंदुरुस्त थे और तवाना देखने में लगते थे। हाथ पाँव बहुत चौड़ा चकला। इनकी तस्वीर जब आप देखें तो ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से इनका बचपन रहा होगा। सबसे तो दूसरी चीज़ ये भी लिखते हैं कि जिस्मानी एतबार से तो वो तंदुरुस्त तवाना थे, लेकिन आम बच्चों को जब जब के एतबार से जब उनका मुकाबला किया गया तो आम बच्चों के में से कोई ज़्यादा फ़र्क इनके अंदर नहीं महसूस किया गया, बल्कि आम बच्चों में जो सलाहियतें होती हैं वही सलाहियतें इनके अंदर भी थी। लेकिन इन्होंने अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, अपने माहौल से, अपनी जो इनकी तरबियत हुई उसकी वजह से इन्होंने बहुत सारी चीज़ों का इजाफ़ा कर लिया और एक इनमें गैर मामूली शख्सियत के ये हामिल बन गए जो है। इसी वजह से देखिए कि एक तो सर सैयद के एक तो दस्तरख्वान के आदाब नहीं, ये सबसे पहले तो ये देखें कि जो उनका आ, उनके घर में एक मुलाजमा थी, उसका नाम था माँ बीबी। जो उसकी माँ बीबी उसकी मुलाजमा थी और सर सैयद के को पालन पोषण में बड़ी मदद करती थी, तो उसके वाक़े को उन्होंने पेश किया है। इस सवान उमरी की खूबी यह भी है कि हाली ने जो भी वाक़या लिखा है अपनी तरफ से नहीं कुछ लिखा है, उन वाक़े को जो कुछ हुआ है सर सैयद के कोटेशन को नकल किया है। <clears throat> इससे क्या होता है कि तारीख़ जो है वो मुस्तनद हो जाती है, ऑथेंटिक हो जाती है, यानी बात में में वक़ार पैदा होता है और उसकी उसकी अहमियत बढ़ जाती है।
हम्म। बिल्कुल वैसे का वैसे ही लिख दिया है।
अब चूँकि वक्त की कमी के बावजूद हम यहाँ नहीं दे सकते, लेकिन मुझे एक चीज़ दो पैराग्राफ यहाँ पढ़ के देते हैं कि जहाँ उनकी मुलाजमा थी और जो उसका इंतकाल हुआ किस तरह से, तो उसका नाम माँ बीबी था।
जी बिल्कुल।
तो अब सर सैयद का कोट शुरू होता है। मुझे खूब याद है, माँ बीबी मरने से चंद घंटे पहले फालसे का शरबत मुझको पिला रही थी। जब वो मर गई तो मुझे उसके मरने का नहायत रंज हुआ। मेरी वालिदा ने मुझे समझाया कि वो खुदा के पास गई है, बहुत अच्छे मकान में रहती है, बहुत से नौकर चाकर उसकी खिदमत करते हैं और उसकी बहुत आराम से गुज़रती है, तुम कुछ रंज मत करो। मुझको उनके कहने से पूरा यकीन था कि फ़िलवाक़ ऐसा ही है। मुद्दत तक हर जुमेरात को उसकी फ़ातिहा हुआ करती थी और किसी मोहताज को खाना दिया जाता था। मुझे यकीन था कि यह सब खाना माँ बीबी के पास पहुँच जाता है। उसने मरते वक्त कहा कि मेरा तमाम जेवर सैयद का है, मगर मेरी वालदा उसको खैरात में देना चाहती हैं। एक दिन उन्होंने मुझसे पूछा कि अगर तुम कहो तो ये गहना माँ बीबी के पास भेज दूँ। मैंने कहा हाँ भेज दो। वालिदा ने वो सब कहना गहना मुख्तलिफ़ तरह से खैरात में दे दिया। तो ज़ाहिर सी बात है खैरात में देने का मतलब यह है कि एक सवाब की नीयत से खैरात और सदका किया जाता है और जिस नीयत से किया जाता है तो उसका सवाब भी देने वाले को पहुंचता है। तो ये देखिए किस मासूमियत से उन्होंने जवाब दिया जो है कि कितना मेरा सारा गहना जो कुछ है उसके पास भेज दीजिए माने का। इसी तरह उनके खेल कूद का भी यहाँ जिक्र किया, क्या क्या खेलते थे, कैसे खेलते थे, तो कितनी उन पर आज़ादी थी, कितनी पाबंदी थी, दोनों चीज़ें थी। इसी तरह उनके यहाँ देखिए आज़ादी और निगरानी दोनों उन पर थी। और फिर से उनके यहाँ दस्तरख्वान के आदाब, खाने पीने के आदाब, वो भी बहुत दिलचस्प है और ये भी एक थोड़ा सा इक़्तिबास है, उसको हम अगर चाहते तो पढ़ देते हैं।
जी सर, दो मिनट का समय हमारे पास है अभी।
तो देखिए अब ये खाने के आदाब जो हैं किस तरह थे। मेरे नाना सुबह का खाना अंदर ज़नाने में खाते थे। पुराने मकानों में ज़नाना और मर्दाना अलग होता था, नहीं ज़नाना जहाँ औरतें रहती थी और मर्दाना जहाँ मर्द हजरात रहते थे।
एक चौड़ा चकला दस्तरखान बिछता था। बेटे बेटियां, पोते पोतियां, नवासे नवासियाँ और बेटों की बीवियाँ सब उनके साथ खाना खाते थे। बच्चों के आगे खाली रकाबियाँ होती थीं। नाना साहब हर एक से पूछते थे कि कौन सी चीज़ खाओगे, जो कुछ वो बताता वही चीज़ चमचे में लेकर अपने हाथ से उसकी रकाबी में डाल देते। तमाम बच्चे बहुत अदब और सफाई से उनके साथ खाना खाते थे। सबको ख्याल रहता था कि कोई चीज़ गिरने ना पाए, हाथ खाने में ज़्यादा ना भरे और निवाला चबाने की आवाज़ मुँह से ना निकले। रात का खाना वो बाहर दीवान खाने में खाते थे। जनाना हो जाता था। मेरी वालदा और मेरी छोटी खाला खाना खिलाने आती थी वगैरह वगैरह। देखिए किस तरह से यहाँ सिर्फ न तो तहज़ीब की बात की बल्कि तमद्दुन की बात की गई। तहज़ीब और तमद्दुन में फ़र्क है कि खाना लगा हुआ है और बड़े छोटों ने खाना शुरू कर दिया, बड़े बैठे हुए हैं। जब तक कि बड़े इजाज़त ना दे तब तक वो छोटे शुरू भी नहीं करते थे। ये भी है। दूसरा है कि हम निवाला जो तोड़ तो हमारा सालन हाथ जो है सालन में बहुत पूरा डूबो नहीं, धीरे से जाए उसमें, या खाते वक्त मुँह से आवाज़ ना निकले, ये सारी चीज़ें होती तो उस वक्त तरबियत होती थी। इसी तरह उनके दस्तरखान के आदाब है, तैराकी के आदाब है, तीरंदाजी भी वो करते थे, बहुत जो है उनको भी शौक़ था उनको। इसी तरह एक और है कि इनके वालिद की एक जायदाद थी मुग़लपुरा, एक दिल्ली से सात मील को मील के कोस पर, सात कोस पर एक मुग़लपुरा जाटों का गांव है। वहाँ जो है गए तो अक्सर छुट्टी में जाते थे। एक बार वालिद साहब के पास गए तो ख़ुद इनका बयान सुनिए कि क्या उन्होंने कहा। इस उम्र में गांव में जाकर रहना, जंगल में फिरना, उम्दा दूध और दही और ताज़ा ताज़ा घी और जाटनियों के हाथ की पकी हुई बाजरे या मकई की रोटियां खाना बहुत ही मज़ा देता था। देखिए कितना दिलचस्प बना दिया है कि जो हमारे सवान निगार हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने, और दरबार में हाज़िरी का भी, यानी बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार में इनके वालिद के और इनके नाना दोनों के ताल्लुकात थे अंग्रेज़ों से भी और दरबार में भी जो है, तो कभी कभी अपने नाना और और वालिद के साथ भी बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार में जाते थे।
जी सर।
उसका भी तफसील बहुत, ज़िक्र बहुत तफसील से आया है, क्योंकि आप भी हम देख रही हैं, बार बार घड़ी देख रही हैं, तो तुम इस वजह इस इसी तरह जो है उनके दस इसी तरह हमने देखा कि बिस्मिल्लाह की तकरीब के आदाब के जिस बिस्मिल्लाह की तकरीब उसको कहते हैं कि जब बच बच्चे की पढ़ने की इब्तिदा होती है, आगाज़ होता है, तो उसको बिस्मिल्लाह की तकरीब या रस्म बिस्मिल्लाह कहा जाता है।
<laughs> जी सर, बिल्कुल सर, जानकारी को हम और आगे बढ़ा सकते थे।
तो आम तौर पर हम हमारे यहाँ ये कि चार दिन चार महीने चार दिन या चार महीने चार दिन वगैरह वगैरह अलग अलग लोगों ने, तो ऐसी कोई पाबंदी नहीं होती। लेकिन बच्चे की पैदाइश से लेके आमतौर पर यह ख्याल किया जाता था कि चार महीने चार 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 साल चार महीने चार दिन, तो ये बड़ा ख्याल था। तो उन्होंने का भी जिक्र इसमें हुआ है।
तो इस तरह से जो अब क्या कौन कौन सी किताबें उन्होंने पढ़ी, ये सब जो है।
जी सर।
अब हमको ये देखना है कि ये बच्चे ये खुद इसको पढ़ेंगे। तालिब इल्मों से हमारी गुजारिश है कि इसको आप पढ़िए, बहुत दिलचस्प सवान उम्र है Sir Syed Ka Bachpan के बारे में। और यहाँ इसलिए शामिल किया गया कि Sir Syed की जो हालात ज़िंदगी है उससे ख़ुद हम खुद कितने मोटिवेट कर रहे हैं, हो रहे हैं। उनके हालात ज़िंदगी को पढ़कर क्या हमारे अंदर भी कोई ऐसा जज्बा पैदा हो रहा है, कोई ऐसी हिम्मत पैदा हो रही है, ख़याल पैदा हो रहा है कि हम खुद कोई बड़ा कारनामा अंजाम दे सकें।
जी सर, इस बातचीत को हम और आगे बढ़ाते सर, पर समय अब इसकी इजाज़त नहीं दे रहा। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। आपने Sir Syed Ka Bachpan के बारे में उनसे बहुत ही जुड़ी बातें हमें बताई, मुसन्निफ़ के बारे में आपने बताया, साथ ही जो भी उसकी खसूसियात है उसके बारे में भी आपने हमें रूबरू कराया, सरगर्मियाँ जो उनके बचपन से जुड़ी हुई हैं, नौइयत और सवान उम्री के माने भी आपने हमें समझाए। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जितने भी नाजरीन हमारे साथ जुड़े थे इस सत्र के लिए आप सबका भी शुक्रिया। कुछ ही देर में वापस लौटेंगे अगले सेशन के साथ। आप बने रहिए NCERT के साथ। आदाब।